नमस्कार, मैं हूं Aniket Shandilya. जैसे NikitaTomar की बीच सड़क पे हत्या कर दी गई, ठीक वैसे ही इनके हत्यारों को, जिहादियों को बीच सड़क पे फांसी के फंदों पर लटकाना चाहिए। और मैं आप सभी से पूछना चाहता हूं, कब तक, कब तक लव जिहाद का अत्याचार आप सब सहन करते रहेंगे? कब तक? हिंदुओं, कभी तो कुंभकर्णी नींद से जागो, क्योंकि अब हमारे धर्म, हमारी संस्कृति को खत्म करने की साजिशें रची जा रही हैं। हर रोज हिंदू बहनें इसका शिकार हो रही हैं लव जिहाद का, और इसके लिए अभी तक कोई कानून नहीं है। दोस्तों, अगर यह कानून होता तो आज राहुल राजपूत भी जिंदा होता, NikitaTomar भी जिंदा होती, और बहुत सारे लोग जो इसका शिकार हुए हैं वो भी जिंदा होते। लेकिन एक बात याद रख लेना जिहादियों, कि तुम ये मत सोचना कि राहुल राजपूत की केस दब गई, वैसे ही NikitaTomar की केस दब जाएगी और आने वाली भी केस वैसे ही दब जाएगी, क्योंकि अब आवाज उठने लगी है और अगर आवाज उठेगी तो दूर दूर तक जाएगी, गूंजेगी। दोस्तों, मैं अंततः यही कहना चाहूंगा कि हिंदुओं, अभी समय है, अभी समय है, आंखें खोलो और कुंभकर्णी नींद से जागो, अपने धर्म के लिए आवाज उठाओ, न्याय के लिए आवाज उठाओ, क्योंकि अब हमारे धर्म पर, हमारे धर्म पर साजिशें रची जा रही हैं। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, वंदे मातरम। नमस्कार।